हाई आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पर्सनल फाइनांस के ऊपर एक पॉपिलर बुक जिसका नाम है The Psychology of Money इस बुक के ऑथर मॉगन हाउजल है जो कॉलाबरेटिव फंड नाम की एक वेंचर कापिटल फिर्म में पार्टनर है इसके अलावा मॉगन हाउजल, The Motley Fool और The Wall Street Journal के former columnist भी रह चुके हैं ये बुक 2020 में publish हुई थी ये बुक इस बात पर focus करती है कि हम fundamentally पैसे को ले के कैसे सोचते हैं और कैसे behave करते हैं इस बुक से हमें काफी कुछ सीखने को मिलता है और आज के इस वीडियो में हम आपको इस बुक की top 5 learnings के बारे में बताएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो पहली learning ये है कि wealth create करने से ज्यादा important है अपनी wealth को protect करना wealthy तो बहुत लोग बन जाते हैं बट फिर वो जल्दी अपना सारा पैसा गवा भी देते हैं ऐसे बहुत सारे examples हमने देखे हैं इसलिए अपनी wealth को consistently protect करना बहुत ज्यादा critical है काफी लोग ऐसा सोचते हैं कि good investing का मतलब होता है सही decisions लेना लेकिन Morgan Housel के according अच्छे से invest करने का मतलब है bad decisions को avoid करना हम मानते हैं कि पैसा कमाने के लिए risk उठाना जरूरी है लेकिन उस पैसे को protect करने की responsibility भी हमारी ही होती है इसलिए हमें हमेशा modest रहना चाहिए और wealth create करने के साथ capital protection को भी उतनी ही importance देनी चाहिए दूसरी learning ये है कि पैसे को हमें freedom पाने के लिए use करना चाहिए wealth एक अच्छी job, बड़े घर और luxury घर से कहीं ज्यादा हमारे पास time को buy करने के लिए काम आना चाहिए आप सही माइने में wealthy तभी होंगे जब आप अपने पैसों को use करके अपने time और life को control कर सकें जब आपके पास ये ability होगी कि आप जब चाहें, जो चाहें और जितनी देर तक चाहें वो कर सकें तभी आप सही माइने में financially independent होंगे तीसरी learning ये है कि actual wealth वो नहीं है जो दिखती है बलकि वो है जो कि हमें नहीं दिखती wealthy बनने में और rich बनने में यही फर्क है कि rich लोगों को identify करना मुश्किल नहीं होता क्योंकि वो luxury cars और expensive घर खरीते हैं फिर चाहें वो उन्होंने debt लेके ही क्यों ना खरीदे हों society में लोग आपकी wealth को आपकी spending capacity से judge करते हैं लेकिन सही माइने में जो लोग wealthy होते हैं वो अपनी income का ज्यादा तर percentage spend नहीं करते उनकी actual wealth assets के form में होती है जैसे कि stocks, rental income, wealthy लोग अपने पैसों की use को खुद की growth में करते हैं और अपने आपको ज्यादा से ज्यादा options और flexibility देने में use करते हैं चौथी learning ये है कि हमें surprises और unknown events के लिए हमेशा तयार रहना चाहिए हमें life में randomness और uncertainty को accept करना चाहिए और उसके लिए plan भी करना चाहिए इसके लिए हमें दो चीजों के बीच में फर्क समझना होगा क्या होने वाला है और क्या हो सकता है अक्सर हम सारी decisions ये सोच कर लेते हैं कि हमारे according क्या होने वाला है और ये नहीं सोचते कि क्या हो सकता है और अगर ऐसा हुआ तो हम उस situation को face कैसे कर पाएंगे इसकी main वज़े ये है कि हम हमीशा ये सोचते हैं कि future में क्या होने वाला है ये हमें पता होना चाहिए हमारे लिए ये accept करना बहुत मुश्किल होता है कि future में क्या होगा इसके बारे में हम ज्यादा नहीं जानते और इसलिए हमें uncertain events के लिए हमीशा तयार लेना चाहिए पांचवे और last learning ये है कि इस दुनिया में कुछ भी free नहीं है for example social media handles वैसे तो free है लेकिन actual में देखा जाए तो वो पैसों की जगा आपसे आपका time और data demand कर रहे है इसलिए हर चीज की एक price होती है जरूरी ये है कि हमें वो price क्या है पता होना चाहिए और फिर decide करना चाहिए कि क्या हम वो pay कर पाएंगे क्या हम वो pay करना चाहते हैं या नहीं similarly अगर investing की बात करें तो हमें वहां भी एक price pay करना होता है जिसको आप dollars या rupees में नहीं नाप सकते बलकि investing का असली price है fear, doubt, uncertainty, greed और regret जैसे emotional और mental state से deal करना Morgan Housel के according हमें market के उतार चड़ाव से डरनी की जगा उसे एक fee या एक cost की तरह समझना चाहिए जो कि एक अच्छा investor बनने के लिए pay करना पड़ेगा जब तक हम investing के emotion से deal करके rationally invest करना नहीं सीखेंगे तब तक हम एक अच्छा investor कभी नहीं बन पाएंगे तो ये थे हमारे according the psychology of money के top 5 learnings आपको इन में से कौन सी learning सबसे ज्यादा पसंद आई या फिर अगर आपने ये book पढ़ी है तो आपको इस book के बारे में क्या अच्छा लगा ये हमें comments में बताईए investments related सारे updates देखते रहने के लिए grow की channel को subscribe करें बाबाई Hello दोस्तो नमस्कार दोस्तो आज मैं आपसे Morgan Hossle की book The Psychology of Money की समरी आपसे share करूंगा जिसमें आप सेखेंगे कि पैसे का इज्यत कैसे करें अमीर कैसे बने रहे हैं और अपने पास जो भी है उसी में कैसे खुश रहे हैं और हमबल बने रहे हैं लेकिन अपनी अमीरी को बरकरार रखने का एक ही उपा है और वो है अपने पैसे की value को समझना तो चलिए शो करते हैं चलिए इसे एक कहनी के माध्यम से समझते हैं एक technology executive था जिसने अपनी यंग येज में ही बहुत सारा पैसा और कमपनिया बना ली थी लेकिन वो पैसे की कदर नहीं करता था वो हर समय अपने पास नोटों की bundle लेकर घूमता और अपने अमीर होने का दिखावा करता एक दिन वो अपने दोस्तों को एक नोटों की गड़ी देकर कहता है कि इसे सोने के सिक्के में convert करके लाओ उसके बाद वो अपने दोस्तों के साथ मिलकर गैम खेलता है कि कौन सोने की सिक्के को कितना दूर फेक पाता है पैसे के साथ उसका ये वहवार उसे जल्द ही bankrupt बना देता है और अथर अपने बुक में एक दूसरी कहानी भी बताती है रुनाल जिन्स नाम का एक साधारन सा वेक्ती था जिसने 25 वर्सों तक गैस स्टेशन पर कारों की मरम्मत की और 17 वर्सों तक फर्स पर जाडू लगाया लेकिन जब उस वेक्ती की मौत 92 येर बाद हुई तो उसके चर्चे देश वीडेश के न्यूज चैनल और अखभारों में होने लगी क्योंकि मरते समय उसके पास 50 करोड की समपती थी आखिर उसके पास इतना पैसा आया कहां से इसके बारे में पता किया गया तो पता चला कि वह ब्लू चिप फंड में पैसे लगाया करता था और कमपाउंडिंग के पावर से उसका छोटा सा इन्वेस्ट में इतना बड़ा नेट वर्थ बन गया अब उथर टेक्नलोजी एक्जकिटिव और एक सधारन से सफाई करमी के पैसे के परती behavior को compare करते हैं और कहते हैं कि पैसे को earn करना या उसे save करने के लिए किसी technical knowledge की जवरत नहीं है बलकि या इसके उपर depend करता है कि आप पैसे को खर्च कैसे करते हैं पैसे के परती आपका रवया क्या है पैसा कमाना एक skill है जिसे कोई भी इनसान सीख कर financial success पा सकता है जहां एक technology executive well educated होने के बाबजूत bankrupt हो गया वहीं एक सफाई करमी जो अनपर होने के बाबजूत पैसे के परती अपने behavior को अच्छा रखता है वी cheap stock में invest करता है और एक दिन करोड़ पती बन जाता है next कोई भी मुर्ख नहीं है आज की पीडिया फिल्म देखने लौटरी का ticket खरीदने और game खेलने की पीछे अपने पैसों का ज़्यादा तर हिस्सा खर्च कर देते हैं या काम ज़्यादा तर वही लोग करते हैं जो गरीब होते हैं और ऐसे लोग emergency में 20-25,000 रुपए भी arrange नहीं कर पाते क्या ऐसे लोगों का लौटरी टिकट खरीदने का कोई sense बनता है ऐसे लोगों को उन पैसे को emergency need के लिए बचा कर रखना चाहिए जो कि वो लोग नहीं करते हैं वो लोगों का कहना है कि पैसा saving करना हम लोगों के लिए possible नहीं है क्योंकि हम जितना कमाते हैं उससे कहीं ज़्यादा खर्च हो जाता है हमारे पास saving की possibilities ही नहीं है ऐसे में बड़ी गारियां और बड़े घरों के बारे में सोचना ये सब हमारे पहुँच से बाहर है इनी सपनों को पूरा करने के लिए हम लोटरी का टिकट खरीदते हैं अथर इस कहाने के जरी लोगों को ये संदेश देना चाहते हैं कि चाहे वो वेक्ति गरीब हो या मिडिल क्लास से बिलोंग करता हो वो अपने फैसले एक्सल सीट का एनलसिस करके नहीं लेता बलकि वो अपने फैसले परिस्थितियां और भावनों से परवावित हो कर लेता है ऐसा हो सकता है जो फैसले मैं लूँ वो आपको मुर्खता पुन लगे या ये भी हो सकता है जो फैसले आप ले वो मुझे मुर्खता पुन लगे लेकिन हमारी financial success या growth इस बात पर depend करती है कि हम परिस्थितियों और भावनाओं के उपर नियंतरन कैसे रखती हैं हम अपने पै जा व्यक्तिकत प्रयासओं और भागी पर भी नर्वर करता है जिसमें जोखिम बे शामिल होता है आएसे हम एक स्टोरी से समझते हैं 1961 में जब बिल गेट्स स्कूल में पढ़ने जाते थे तो उस समय पूरे वर्ड में 30 कडोर उनके जैसे स्टूडेंट हाई स्कूल में पढ़ा करते थे वो जिस लेक साइड स्कूल में पढ़ा करते थे उनके पास बच्चों को सिखाने के लिए computer भी था बिल गेट्स अपने स्कूली दोस्त केंट इवान्स के बारे में कहते हैं अगर केंट ने मेरे साथ इस स्कूल छोड़ दिया होता तो आज हुआ मेरी company Microsoft के founder होते लेकिन उन्होंने अपनी पढ़ाई जारी रखी और mountain climbing के दौरान उनकी मौत हो गई उन्होंने उस जोखिम का सामना किया जो लाखों में से एक वेक्ती करता है क्योंकि mountain climbing करने लाखों लोग जाते हैं लेकिन उसमें मरता कोई एक ही है इस प्रकार से लेखक भाग और जोखिम को समझाते हैं जिसका मतलब यह हुआ कि बिल गेट के सफलता के पीछे उनके आगगी के आलाबा और भी कई फेक्टर होते हैं जैसे कि effort, hard work, decision और सही माग दर्सन पर काम करना next कभी भी परियाप्त नहीं psychology of money के बारे में समझने के लिए लेखक कुलकता मेजन में रजत गुपता का उधारन देते हैं और बताते हैं कि रजत आनात होने के बाब जूत 40 साल की उम्र में मैकेंजी के CEO बने उनके पास 2008 के दौरान कुल 100 मिलियन डॉलर थे जिसे वह चाहते तो बैंक में रखकर interest income के जरिये बिना कुछ किये ही दो घंटे में एक लाक रुपया कमा सकते थे लेकिन वो इतने पैसे से संतोस्ट नहीं थे वो करोरपती से अरपती बनना चाहते थे और इसी लालच में उन्होंने ऐसा काम कर दिया जिससे वर्सों का बना बनाये reputation मिट्टी में मिल गई वो बोर्ड मीटिंग में मिले secrets जानकारियों को financial profit के लिए base दिया करते थे insider trading के गुना में उन्हें दोसी करार देकर jail में डाल दिया गया ऐसे बहुत लोग हैं जो अपनी finances goal को अचीब करने के बाद भी दूसरा financial goal अचीब करना चाहते हैं ऐसे लोग रुकते ही नहीं लेकिन ऐसा ना करके पैसे से ज़्यादा अपने परिवार और सुक सामती को महत्तु दें क्योंकि ज़्यादा पैसे का लालच आपके दिमाग की सामती को भंग कर सकता है इसके अलावा दूसरे वेक्ति के financial growth से अपनी growth की तुल्ला ना करें जैसे कि मेरे दोस्त के पास range rover है, OD है तो मेरे पास भी होना चाहिए ऐसा ना करें वरन बफिट जब बच्चे थे तभी से stock market में invest करते थे आज के समय में उनकी net worth 86.5 billion dollar है इसमें से उन्होंने 81.5 billion dollar retirement याने कि 60 वर्स की उन में एक अठा की इसमें कोई संदेह ही नहीं आज के समय में वरन बफिट अधभूत investor है लेकिन उनके जीवन से यह सीखने को मिलता है कि पैसे बनाने के लिए constantly invest करते रहना चाहिए जहां एक normal इंसान 20 वर्स की आयू में पढ़ाई करता है वही वरन बफिट ओस समय 9.3 million dollar के मालिक थे इस उधारन को देखकर यह कहा जा सकता है कि वरन बफिट के काम्याभी का सबसे बड़ा रिजन छोटी उम्र से ही investment करना था जिसे उन्होंने retirement के उम्र तक continue रखा दोस्तो ये थी psychology of money की शमरी आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताई वीडियो को like करें, share करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें Thanks for watching कई बार हम ये सोचते हैं कि क्यों कुछ लोग बहुत जादा पैसे होने पर भी हमेशे एक मीडियो कर की life ही जीते रह जाते हैं और कैसे कुछ लोग कम इंकम होते हुए भी long term में millionaire बन जाते हैं आप चाहें माने या ना माने इस वक्त पैसो को लेकर job decision ले रहे होंगे वो आपके आने वाले कुछ सालों के financial status पर असर डालेंगे तो क्यों न अभी से पैसो की psychology को समझा जाए और जल्दी से इसका advantage लिया जाए इसलिए आज हम बात करने वाले हैं कि ऐसी ही किताब के बारे में जिसका नाम है the psychology of money जिसे Morgan Hazel ने लिखा है ये किताब person finance को human behavior के lens से पर रखती है ये कई subject पर एक fresh नजरिया देती है जैसे कि बहुत ही person finance की book focus करती है ऐसी चीज़ों पर जैसे stock market कैसे काम करता है कैसे stock silk किये जाए या portfolio बनाया जाए हाउसल लोगों और पैसों के बीच की relationship पर focus करते है इस पर पकड़ बनाने के लिए कि क्यों लोग कुद को कर्स के बुच तले दबा लेते हैं आपको interest rate जानने की जरुद नहीं है आपको लालच को और सुरक्षा को positivity को study करने की जरुद है अच्छा पैसा होने का आपके smart होने से बहुत कम लेना देना है तेकिन जादा इस चीज से लेना देना है कि किस तरा आप behave करते हैं सही चीजों में engage करें और चांसे कि आप succeed कर जाएंगे इसी तरह से चाहे आपमें कितनी भी intelligence समझ या अंदर की खबर हो या आपको गलत behavior से object result से नहीं बचा सकती है बुक का हर chapter एक इनसान के पैसो के प्रती behavior और attitude को तरशाता है कुछ निश्चित behaviors अच्छे नतीज़े की guarantee होते हैं जबकि दूसरे behaviors failure की इस बुक में money से जुड़े बहुत सारे lessons पर बात की गई है कुछ lessons हमारे कुछ निश्चित व्यवार के प्रती साज़क बनाते हैं दूसरे lessons हमें लाबकारी आदतों को अपनाने के लिए प्रत्साहित करते हैं इन lessons की खुबसूरती ये है कि इनने कोई भी कर सकता है ये सिर्व जादा income वाले लोगों के लिए या बहुत बड़ी educational डिग्री वालों के लिए नहीं है ये बुक आपका अपने पैसों के साथ relationship और attitude से धारने का काम करेगी कि ये मुश्किल नहीं है आथर हमको अशौर करते हैं पैसा बनाने के लिए से परनशाशन, सबर और constructive behavior की जरुत होती है अगर आपने अब तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाएं immediately चैनल को subscribe और वीडियो को immediately like भी करते है हमारे चैनल YouTube के best summary चैनल में से एक है हमारे वीडियो कभी-कभी थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि हम वीडियो और वीडियो के content पर कभी भी compromise नहीं करते इसलिए वीडियो को end तक देखना जरूरी है और याद रखिए अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो सभी जरुतमन लोगों के साथ इस वीडियो को share करना ना भूले क्या पता उनके जरूरी इस वीडियो को देखने के बात बदल जाए तो चले फिर इस book के 12 important lessons को detail में समझते है No one is crazy हर एक की अलग सोच होती है कि किस तरह दुनिया काम करती है आपका दुनिया को देखने का नजरिया कई हालातों, values और बारी प्रभावों से प्रभावित होता है आपका अपने पैसों के साथ personal experience का दुनिया में होने वाली घटनाओं से लेना दिना 0.00000000001% है लेकिन 80% इस बात से है कि आप किस तरह सोचते हैं कि दुनिया कैसे काम करती है कोई भी चीज आपके डर और अनिश्चिता की ताकत को रोक नहीं सकती है चाहे आप कितना भी पढ़ लें या उपन मैंडेट हो जाएं हम सब ये सोचते हैं कि हमें पता है कि दुनिया कैसे काम करती है तेकिन हम इसको एक पतले सेरेशे के बराबर भी अनुबव नहीं कर पाए है यूएस में लॉटरी खरीदने वालों पर गौर करे लो इंकम वाले लोग साला अना इस पर 400 डॉलर तक खर्च करते हैं यानि कि लगबग 30,000 रुपए ये नंबर हाइर इंकम वालों को भी चौका सकता है इसे पैसो की एक उमीद और खौईश का नाम दे कर कुछ लोग इसको सही ठहरा सकते हैं बिना खुद को उनकी जगह पर रखे ये जान पाना मुश्किल है कि वो ऐसा क्यों करते हैं कोशिशों से आपकी नतीजे तैह होते हैं लेकिन लक और रिस्क भी इसमें एक बहुत इंपॉर्टन रोल ने भाते हैं बिल गेट्स उन चरिंदा हाइज स्कूल में पड़े हैं जा 1968 में कम्पूटर हुआ करते थे अगर टीजर बिल डगॉल की कोशिश नहीं होती जिन्होंने उस टाइम पर एक 3000 डॉलर का कम्पूटर खरीदा तो इसकी संभावना कम है कि बिल गेट्स को सेम करियर में सक्सेस मिलती बिल गेट्स खुद ये चीज़ मानते हैं कि अगर लेक साइट स्कूल नहीं होता तो आज माइक्रसॉट भी नहीं होता लेक साइट में तीन बहुत बहुत बहतरीन कम्पूटर स्टुडेंट्स थे जो आपस में दोस्त भी थे बिल गेट्स, पॉल आयलन और केंट एवांस केंट एवांस को भी सक्सेस मिलना ते था लेकिन उनकी ग्राइशन से पहले ही एक एकसिदेंट में मौत हो गई इसे एक बैड लग के उधारन के तौर पर देखा जा सकता है किस्मत और जोकिम लेना ये दोनों वो रियालिटी हैं जो हर एक की लाइफ में उसके खुद के एफ़र्ट के अलावा भी उसके आटकम पर ऐसर डालती हैं ये दोनों चीज़े होती हैं क्योंकि सिर्फ आपके एफ़र्ट के दम पर ही आपको 100% नतीजे मिलने के लिए दुनिया बहुत कॉंपलेक्स है किसी ऐसी खटनागा जो आपके कंट्रोल में नहीं है उसका भी आपके उपर अच्छा खासा प्रभाव पढ़ सकता है ये कहानी है रैटर कर्ट और जोसफ की जो एक बिलनेर की पार्टी में शामिल होते हैं कर्ट ने कहा कि ये बिलनेर एक दिन में उतने पैसे कमा लेता है जितना हेलर अपने पॉपलर नोवल से आस्तर कमा नहीं पाए है हेलर ने कहा हाँ, लेकिन मेरे पास कुछ ऐसा है जो उसके पास कभी नहीं होगा वोय एनफ यानि कि बहुत जो आपके पास है उसे खत्रे में डालने की कोई वज़ा नहीं बनती सबसे मुश्किल फरेंशल स्किल्स ये है कि आप अपने गोल पूस्ट को मूव ना करने दे खुद को दूसरों से तुलना करना है कलती है वेल्थ और जलन पैदा करने के लिए कैपिटलिजम अच्छा है लेकिन सावाजिक तुलना एक ऐसा प्रसस है जो कभी खत्म नहीं होती है आपको इस सीड़ी पर हमेशा आपसे उपर कोई मिल ही जाएगा एनफ होने का मतलब है आपको ये पता हो कि किस चीज को अवोईड किया जाए जिसके लिए आपको बाद में पस्ताना ना पड़े कई चीजें रिस्क लेने लाइक नहीं होती है चाहे उनसे कितना ही फायदा क्यों न हो जैसे की रेपूटेशन, आजादी, दोस्त, परिवार, प्यार और खुशी जीतने का सिर्फ एक ही रास्ता है कि आप उस खेल का हिस्सा ही ना बने वरन बुफे के पैसो के पीछे एक सिंपल सा फैक्ट है वो सिर्फ एक अच्छे इंवेस्टर नहीं है वो कंसेस्टेंट 75 सालों तक एक अच्छे इंवेस्टर रहे है इनके फैनेशल सक्सेस को एक फैनेशल बेस में बांधा जा सकता है जो नोंने अपने शुरु आती सालों में बनाया था और बाद में उसे लंबे समय तक बनाये रखा इंवेस्टिंग उनका स्किल है लेकर उनका सीक्रेट है टाइम अच्छे इंवेस्ट्मेंट हमेशा सबसे जादा रिटर्न के बारे में नहीं होती यह उन अच्छे रिटर्न के बारे में है जिनके साथ आप चिपकर रह सकें और लंबे समय तक इसे दोरा सकें और यहाँ पर कंपॉंडिंग अपना चादू दिखाती है पैसा पाना और बनाए रखना बिलकुल अलग चीज़े हैं और इनके लिए बिलकुल अलग माइंडसेट और स्टाटिजीज चाहिए पैसा पाने के लिए रिस्क लेने के जरुत होती है पॉजिटिव बने रहने और खुद को इसमें जोग देने की पैसा बनाए रखने के लिए जरुत होती है ठीक इसके उल्टे की इसके लिए चाहिए विनम्रता और ये डर की जो आपने कमाया है वो बहुत चल्दी आपके हाथ से निकल भी सकता है माइकल मोटिस जो कि एक वेंचर कैपिलिस्ट हैं कहते हैं हम ये समझते हैं कि आने वाला कल बीते हुए कल जैसा नहीं होगा हम अभीतर के मिले रिवार्ट्स पर रेस्ट नहीं कर सकते हैं हम आत्मसंतुष्ट नहीं हो सकते हैं हम ये मानकर नहीं बैठ सकते कि बीते हुए कल की सक्सेस आने वाले एकल की success में तबदील हो जाएगी एक survival mind होने के लिए तीन चीज़ों की जरुत होती है financial unbreakable होने का लक्ष बनाए इतने capable बने कि market के उतार चड़ाफ सहन कर सके और game में लंबे समय तक बने रह सके ताकि compounding अपना चातो दिखा सके प्लान करने के लिए सबसे important चीज़ है कि कोई भी प्लान आपके प्लान के according नहीं जाएगा हर प्लान में गलती के लिए जगह रह जाती है जितना आपको अपने प्लान को successful बनाने के लिए एक खास element की जरुत होगी उतना कमजोर आपका प्लान होगा आने वाले कल को लेकर आशावादी रहे पर success के रास्ते में आने वाली बाधाओ को लेकर भी सचीत रहे ये एक आर्ट कलेक्टर है हेंस ब्रिगरन के स्टोडी है उन्होंने प्लिकासो, बर्कर्स, क्लीस और मेंटेसिस की एक amazing collection इकटा की लोग उसके आर्ट में इन्वेस्ट करने की कला से बहुचके रह जाते थे सचाई ये थी कि उस्टे बहुत जादा संख्या में आर्ट खरीद लिये थे उसके collection का कुछ ही हिस्सा valuable था बर्गरन कई बार गलत भी हो सकते थे फिर भी आखिर में वो सही निकलते थे रहे होते हैं कुछ परसंट अच्छा परफार्म करने का और एक दो परसंट अच्छे रिटर्न का अगर स्टॉक मांकेट में विनर्स और लूजर्स के डिस्टिबिशन पर विचार करें तो जादा तर पब्लिक अम्प्रीज फेल हो जाती हैं कुछ ही ठीक ठाक कर पाती हैं और कुछ होती हैं जो बहुत अच्छे तो आप ये समझते हैं कि बहुत सारी चीज़े गलच जाएंगे तूटेंगे फेल भी होंगे लेकिन ये बिल्कुल नॉर्मल है वेल्थ वो फिनेशल एसेट है जो अबी तक किसी अबज़ेक्ट में कनवर्ट नहीं की गई है हावजल बताते हैं कि जब लोग कहते हैं कि वो मिलनेर बनना चाते हैं इसका असली में मतलब ये है कि वो एक मिलन डॉलर खर्च करना चाते हैं एक मिलन डॉलर खर्च करना मिलनेर बनने का बिल्कुल उल्टा है wealthy और rich के बीच में difference ही है कि लोग जो बड़े घर में रहते हैं और fancy car चलाते हैं वो rich हैं बड़ी income आले लोग rich हैं वो इस चीज को दिखाते हैं कि वो rich हैं wealth छुपी हुई होती है wealth वो income है जिसे save किया जाता है ना कि खर्च wealth का होना है option का होना flexibility का होना और growth का होना wealth का मतलब है वो खरीदने में capable होना जिसकी आपको ज़रूत है save money एक certain income level के बाद तीन तरह के लोग होते हैं एक जो saving करते हैं दूसरे जो सूसते ही नहीं हैं कि वो पैसा बचा सकते हैं तीसरे वो जिनको नहीं लगता कि उनको पैसा बचाने की ज़रूत है आपकी saving rate आपकी income या investment return से भी साधा important है लोग क्या सोसते हैं और feel करते हैं इसके बारे में चिंता ना करें अपने time के उबर control होना और options होना दुनिया की सबसे valuable currency है reasonable, rational and room for error financial decision लेते समय बिलकुल ठंडे होकर ना रहें reasonable होने का लक्षे रखें reasonable होना ज़ादा realistic है और इसके साथ लब में समय तक बने रहने की जो सबसे ज़ादा matter करता है पैसा बनाने के chances टाइम के साथ बढ़ते जाते हैं Scott Sagan जो की एक political scientist है कहते हैं चीजे जो पहले कभी नहीं हुई है वो पूरे टाइम होती रहती है याद रखें बीते कल की performance आने वाले कल की performance का indicator नहीं होती है blackjack या पोगर के player को पता होता है कि वो संभावना के साथ खेल रही है निश्चिताओ के साथ नहीं सबसे भैतर plan ये है कि उन चीजों के लिए plan किया जाए जो आपके plan के according नहीं जाती हो आप इसको गलती के लिए जगे होना भी कह सकते है ये एक लौता तरीका है सुर्चित रूप से ऐसी दुनिया को दिशा देने का जो की odd से चलती है ना कि certainty से एसी चीज के लिए prepare होना ये anticipate करना बहुत मुश्किल है जिसे आप देख नहीं सकते तो आप क्या कर सकते हैं आप ये कर सकते हैं कि आप single point of failure को avoid करके failure के impact को minimize कर सकते हैं सबसे बड़ा single point of failure ये होता है कि आप अपने खर्च और जरूरतों के लिए सिर्फ एक source of income पर निर्वर रहते हैं वो भी बिना किसी saving के rainy day funds एक अच्छा idea है उन चीजों के लिए पैसा बचाएं जिने आप anticipate या predict नहीं कर सकते हैं You will change हम खुद के future self के एक बहुत बुरे predictor होते हैं हमारी अभी की needs, wants वो नहीं होती है जो हमारी future self की needs या wants होंगी Long term के लिए सोच पाना और effectively decision ले पाना बहुत मश्किल होता है इस सच्चाई को स्विकार करें कि एक इनसान change होने के लिए ही बना है आज जो आप के लिए माइने रखता है हो सकता है आने वाले 10 सालों में उसका कोई मतलब ही ना रहे Sun cost बीते हुए कल के बुरे decisions को आगे बढ़ाते जाना जबकि नुकसान के भरपाई होना possible नहीं है ऐसी दुनिया में जो लगातार बदल रही है ये एक devil का काम करता है ये हमारे भविश्य को हमारे past का गुलाम बना देता है ये उस अजनवी की तरह है जो आपकी life के बड़े decision लेता है जैसा कि आपने एक business में invest किया और बुरी तरह fail हो गए अब आप इसको continue रखने का सोचते हैं क्योंकि आप बहुत पैसा लगा चुके हो बिना ये सोचे कि आगे भी चलकर ये जरूरी नहीं कि आप पैसा बना लोगे जो चला गया वो sunk cost है जरूरी ये है कि हम होने वाले नुकसान से खुद को बचाएं पैसों के साथ चुड़ी कई चीजों के लिए ये जानना है कि उसकी कीमत क्या है और उसको चुकाने के लिए तयार है ना सक्सेसल इन्वेस्टिंग एक कीमत मांगती है लेकिन इसकी करनसी डॉलर या सेंट में नहीं होती ये होती अस्थर्था, डर, शंका, अनिश्चित्ता और पस्तावा इन सारी चीजों को अंदेखा करना आसान है जब तक कि हम रियल में इने फेस नहीं कर लेते बहुत कम लोगों में ये कहने का सुभाव होता है कि ठीक है, अगर मैं अपना 20 परचन पैसा गवाभी देता हूँ तब अगर आप अस्थर्था को एक फीज की तरह देखने लगते हैं तो चीज़े अलग दिखती हैं जब आप लॉंग टर्म में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको शाट टर्म में मार्केट के उतार चड़ाव को भी एकसर्प करने के लिए तयार रहना पड़ता है तस इरक्षन और पैसिमिजम नेगिटिव थिंकिंग सिर्फ पॉजिटिव थिंकिंग से ज़्यादा कॉमन नहीं है यह उससे ज़्यादा स्मार्ट भी लगती है यह आपको बुद्धिमता के तौर पर बंदी बना लेती है और हम इस पर पॉजिटिव टी से ज़्यादा ध्यान देते हैं अगर आप किसी को यह बताएं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा तो या तो वो आपसे दूर निकल जाएंगे या आपको उलजन बरी निगाह से देखेंगे किसी को यह बताएं कि उनपर खत्रा है और आपको उनकी पूरी अटेंशन मिलेगी डैनिल कैनेमन कहते हैं यह पॉजिटिव और नेगिटिव एक्सपेक्टेशन और एक्सपीरियंस के पावर के बीच की और समानता की एक अविलिशनरी हिस्ट्री है औरगनेशन खत्रों को ऑपरचनिटी से ज़्यादा आरचन मानकर काम करते हैं और उनके सर्वाईवर रिप्रोड्यूस करने के चांट से ज़्यादा बन जाते हैं यह 2000 में जब और और प्रावर के प्राइस बढ़े कुछ खास सरह के और और निकालना एकॉनमिक ली पॉसिबल हो सका आवशक्ते आवशकार की चन्नी है और मानवतानन्त रूप से इनोविटिव है लोग बादाव और प्रावल्मस को नए सॉलुशन के साथ रिस्पॉंड करते हैं खत्रों के साथ से मैगनिटूट के सॉलुशन भी आते हैं कॉनमिक हिस्ट्री का ये कॉमन प्लॉट है जिससे अकसर नेकिटिव थिंकर द्वारा भुला दिया जाता है प्रोग्रेस धीमी होती है टिकन सेटबैक और डिजास्टर जल्दी और जादा इंपक्टफिल होते हैं बहुत सारी ओवरनाइट ट्रीटीज होती हैं एकन शायद ही कभी ओवरनाइट मिरिकल होते हैं ग्रोथ बनती है कंपॉंडिंग से जो कि हमीशा वक्त लेती है डिस्टार्शन होते हैं सिंगल पॉंट ऑफ पेलियर से जो कि कुछ सेकेंड में हो जाते हैं और confidence lose होना वो भी एक जटके में हो जाता है Confessions इस शेप्टर में ऑथर अपने financial behavior और belief को highlight करते हैं हावजल के financial decision की एक ही drive है independence वो कम खर्चवाली activities में pleasure कुछते हैं जैसे exercise, reading, podcast और learning उनके पास लोगों के पैसा से लिया हुआ घर नहीं है वो ये मानते हैं कि हो सकता है कि ये एक बुरा financial decision हो पर ये एक अच्छा money decision है क्योंकि इसमें कम से कम मन की शांती तो है वो अपने 20% reset cash में रखते हैं जिसमें उनके घर की किमत चामिल नहीं है वो एक safety net बनाने के लिए और emergency में अपने stock बेचने से बचने के लिए ऐसा करते हैं चार्डी मंगर कहते हैं compounding का पहला नियम ये कहता है कि इसमें बिना वज़े रोक टोक ना करें हाउजल अब किसी individual stock में invest नहीं करते हाउजल ने सभी stock market investments low cost index fund में कर रखे हैं कुछ लोग average market को outperform कर देते हैं ये बहुत मुश्किल है और जो ज़्यादातर लोग सोचते हैं उससे कहीं ज़्यादा मुश्किल हर investor को वो strategies choose करने चाहिए जिसमें उनके goal पाने के सबसे ज़्यादा chances हो ज़्यादातर investor के लिए long term में low cost index fund सबसे ज़्यादा return देख कर जाता है थांकि दोस्टो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी I hope आप इस किताब के सभी lessons को अपनी life में अपना कर अपनी life को और भी पहतर तरीके से जी पाएंगे आप इस book को order करके और भी detail में पढ़ सकते हैं Link description में दिया गया है अगर आपने अब तक मारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इमेटरी चानल को सब्सक्राइब और वीडियो को like और comment भी करते हैं इससे हमारा motivation consistently बढ़ता है आप हमें हमारे Instagram, Facebook, Telegram और Twitter पर भी follow करें अगर आप हमसे collaboration ये promotion में help लेना चाते हैं तो हमें email करें अगर आपको लगता है ये वीडियो दुस्तों को भी like में help कर सकती है तो सबके साथ ये शेयर भी करें जल्दी मिलेंगी और भी बहतर वीडियो के साथ Thank you so much